स्मार्टफुन अगर आपका बड़ीड सात अजार, पिए स्मार्टफुन लेना जाता हो यह वीडियो मैं आपके लिए कर रहा हूं तो बात कर लेका सीधा नंबर फो की नमबो फो की बात करो नमबो फो पे यार मैंने रखा है Samsung Galaxy M02 को अगरी स्मार्टफून की बात करूँ सबसे पहले भी मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि यह स्मार्टफून जो है वो आपको चार कलर्स में देखने को मिल जाता है उसके बाद हम बात करें यह दो विट में देखने को मिलेगा 2GB RAM के साथ 3GB RAM के साथ जो भी आपके प्राइज में सेट बैठता है आप उसकी और जा सकते हो प्लस मैं आपको बता देना चाहता हूँ आप जो स्टोरेज को एक्स्पेंडेबल कर सकते हो 1TB तक अगर आपको ज्यादा स्टोरेज रखने के शुकीन 5000 dign мер की पैंतरी मिल जाती है मतलव 5000 ml ऐकको एक दिन तो नॉर्मली निकाल देगी आपने जैसे भी यूस करना है जितना भी यूस करना जाती आपने लिघर सकते हो प्लस मैं आपको यह भी बता देना अब पर है color बगार है मैंने आपको बता दिया जो भी आपको सही लगता है आप उस color के और जा सकते हो अभी बात कर लेते हैं इसके main specification की थोड़ा सा मैं आपको deeply बता देता हूं तो यह display की बातों को 6.5 inch PLS LCD देखने को मिल जाते है प्रसेसर की बात करूँ मैंने आपको पहले ही बता दे कि आपको core processor इसमें देखने को मिल जाते है जो की 28 nanometer technology के साथ बेस्ट है बेंटरी की बात करूँ आपको 5000 mAh की बेंटरी देखने को मिल जाते है camera की बातों को dual camera मिल जाते है 30 megapixel प्लस 2 megapixel selfie की बात करूँ आपको 5 megapixel selfie देखने को मिल जाते है storage की बात करूँ यह 2 win में आता है 2 GB RAM and 3 GB RAM के साथ प्लस आपको 32 GB storage देखने को मिल जाते है price की बात करूँ आपको 7,200 के budget range में Samsung Galaxy M02 देखने को मिल जाएगा तो बही main specification तो मैंने आपको बता दिया Samsung Galaxy M02 के यार इसको number 4 पर रखने का एक reason है यार बहुत ऐसे बंदे होते हैं जब मुझे ऐसे बंदे बहुत message करते हैं जिनको non-channel smartphone नहीं जाहिए होता है आपको देखने को मिल जाएंगे अगर आपने चयाओर करना है आप चयाओर भी कर जब तो आपको long battery laugh मिल जाते है camera quality भी इसकी back camera की सही है लेकिन selfies की इतनी अच्छी नहीं आने वाली आप 7,000 के budget range में इतना भी expect नहीं कर सकते कि आपको selfie भी बहुत अची मिले hand main camera में भी इसकी बात कर लेते हैं तो यार यह smartphone आपको 7,500 के budget range में देखने को मिलता है तो अगर आप extra पे कर सकते हो आपके लिए बहुत ही ज्यादा good deal होने वाली है इसकी build quality बहुत सही है design look wise भी बहुत अपर है and specification की according देखा जाए तब भी यह smartphone थोड़ा सा आगे जला जाता है आपक अगर आपको storage जादा जाए आप SD card use कर सकते हो प्लस dual same है तो अगर आपने dual same use करनी है तो भी आप normally easily कर सकते हो तो POCO C3 आपको सही price range में देखने को मिल जाता है अभी बात कर लेते है इसके main specification की मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ deeply तो display की बात करूँ आपको 6.43 इंच LCD देखने को मिल जाते है पपो प परसेसर की बातों को helio g35 देखने को मिल जाते है इस package storage की बातों को 3GB ram भी ब्लस 3GB storage battery की बात करूँं इसमें आपको 6000 इमस की battery देखने को मिल जाते 6000 mh की battery मतलब आपका तो एक दिन से मतलब दो दिन भी आपके नॉर्मली निकल जाएंगे अगर आप जादा यूजर नहीं करते तो आपके दो दिन तो नॉर्मली ही निकल जाएगे प्लस आपको 10W का Fast Charger मिल जाता है कैमरे की बातों को ट्रिपल कैमरा मिल जाता है 30 Mpx के साथ सेल्फी की बात करूं आपको 5 Mpx सेल्फी मिल जाती है प्राइस की बात करूं आपको 7500 के बजट में Poco C3 देखने को मिल जाएगा तो बही मिन स्पेसिफिकेशन में आपको बता द इसका प्रोंसर भी आपको तगड़ा देखने को मिल जाता है आप गर आप कीमिंग बारा करना जाते हो आप इजली कर सकते हो देना चाहते हूं यार इसका लुक बहुत ही ज़्यादा अब पर है अगर आपको लुक मैटर करती है डिजाइन मैटर करता है आपके लिए परफेक्ट डील होने वाला है Realme C11 आप इस स्मार्टफोन के और जा सकते हैं इसके स्पैसिफिकेशन की बात कर लेते हैं तो सबसे पहले भी मैं आपको बता देना चाहते हूं कि डो कलर में देखने को मिलता है दोनुं कलर इसको बहुत ही ज़्यादा सूट करते हैं जो भी आप कलर लेना चाहते हो आप ले अगर आपको आपको पहले बता दिया कि आपको अपको अपर मिली जाता है तो भी अगर आपका बजल साथ जार है आप इस स्मार्टफोन के और जा सकते हो बहुत ही ज्यादा गुड डिल आपके लिए हो सकती है आगे बात करते हैं नमबो वान की बात को लिए नमबो वान पर यार मैंने रखा कर चाहते हूं कि यह चार कलर में देखने को मलता है यह स्मार्ट ह親 कर में बहुत ज्यादा सूट करता है ठीक है , तो अगर आप ने जाना, इन्फिन σ्मार्ट का State का रिपी आप चाहते हैं। आपको ये भी बता देना चाहते हूं जो कि इस फून की खास यादा है एक प्लस पॉंट आ जाता है कि आपको फिंगर प्रिंट भी देखने को मिल जाता है जो कि सच में एक प्लस पॉंट आ जाता है तो इसमें आपको से 1000 ms की बैंटरी भी देखने को मिल जाती है जो कि आपके दो दिन तो नॉर्मली निकाल देंगे एंड इसमें आपको मीडिया टेक का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है जो कि 12 दिस्प्ले का साइज है वो भी आपको बड़ा देखने को मिल जाता है 7000 के बज़िट विंच में तो भी अगर आपने जाना आपके पैसे घ्राब नहीं होने वाले अगर आप 7000 पे कर देते हो लिंक मैंने प्रवाइड किया आपको सभी के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आट या करतं अगर आपका मेरी वीडि चल ल याप वीडियो और ओंड आ कमैंट करते लाना आपका लाइग नियोह..